करने वाले हैं एक ऐसे कंपनी के ऊपर जो कि आपको आल्मोस्ट 12,587 करोर का यहां पर आपको डिविदेंड डिस्ट्रीब्यूट करने वाला है इन डिटेल में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे कौन सा स्टॉक है और आगे का लेवल्स भी क्या होने वाला है सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर आप लोग चैनल पर पहली बारा है या फिर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को ज़रूर प्रेस कर लिजए साथी वेदानता ने आपको थर्ष्टे को एनाउंस किया है जो 11 अक्टूबर के जो आपको वेदानता का बोर्ड मीटिंग होने वाला है उसमें आपको वेदानता के पास 12,500 करोर का जो है वो आपको सर्पलस एमाउंट है एजे रिजर्ब उसको वो अपने सेर होल्डर्स में यह करने करने की लिये यहां पे आपको करने करेगा और उसके बाद है आपको नेक्स ट्वाटर में डिस्ट्रीट किया जाएगा अगर यह अमाउंट आपको यहां पे थो यहां पर फॉट्पोल्यो में कैना,र्स कि वाहन दुख कर सकते हैं इससाथ जो एक दूसरा ऐंनाउंस्मैंट के दौरह किया गया यहां पर clarification दिया गया, जो recently आपको Foxconn के साथ इन्हों ने joint venture में गुजरात में अपना semiconductor plant लगाया है, स्टार्ट किया है, वहां पर आपको यह plant वेदानता limited के अंदर में नहीं आएगा, यह इनके parent holding के अंदर में जाएगा, यह आपको वेदानता के अंदर में नहीं आएगा, तो इसी anticipation में जो है, अगर हम लोग यहां पर देखेंगे, तो उससे पहले, इस semiconductor के plant के news से पहले यहा यहां पर बहुत massive jump देखने को मिला था, तो आक में almost जो है, आपको 10% से ज्यादा का हम लोगों को यहां पर movement देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद से जैसे ही यहां पर आपको release किया गया, यहां पर हम लोगों को profit booking देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी अगर देखेंगे तो overall अभी भी company good है, अच्छी है, ऐसा नहीं है, जो मतलब कि आपको semiconductor का plant लगने से ही company अच्छा था, already company का portfolio काफी अच्छा है, तो आप यहां पर hold करके रख सकते हैं, अब अगर हम लोग बात करें, levels का तो वेरांता में जो आपको levels है, जो resistance है, वो आपको 300 to 325 के zone में है, अगर 325 के zone के ऊपर stock यहां पर निकलता है daily chart में, तो फिर एक अच्छा movement देखने को मिल सकता है, नीचे में अगर हम लोग immediate support की बात करेंगे, तो immediate support है 250 का, तो यहां पर 250 के level के नीचे निकलता है, तो भी stock में हम लोगों को ज्यादा बड़ा गिरावट यहां पर देखने क चाहते हैं और वेदानता एक बहुत ही अच्छी company है, यहां पर कि अगर 35 to 33 रुपीज का dividend अगर वापस से next quarter में मिल जाता है, तो overall अगर हम लोग देखेंगे तो इस financial year में जो है approximate आपको 80 to 85 रुपीज का dividend company payout करेगी, जो कि आपको बहुत ही अच्छा dividend है, almost 26% का growth जो है आ पर नामता एक company भी अच्छी है, साथी साथ एक अच्छा dividend payout भी कर रही है, और जो है आपको technicals भी यहां पर काफी अच्छा लग रहा है, अल्रेडी एक अच्छा correction हो चुका है इस stock में, तो यहां पर अगर आप आप आपने portfolio में add करना चाहते, तो आप अपने portfolio में add कर सकत सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब जरूर करें